तो मैं मुकुंद्राउत आपका स्वागत है लॉंड्री नॉलेज आएंड केमिकल्स में दोस्तो जो छोटे छोटे जो पॉइंट होते हैं छोटा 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 जो नॉलेज होते हैं वो भी आपके साथ सियर करना बहुत जरूरी होता है ताकि एक टिप्स से आप क्या जो कपड़े के बारे में जो जानकारी लेते हैं तो आगे जो हाथसा होने वाला है एक्सिडेंट होने वाला है कपड़े का वो बच जाएगा तो दोस्तों यह जो सार्धी है यह जामूनी कलर की सार्धी है ब्ल्यू कलर की साड़ी है ये साड़ी हमारे शॉप पे जब आती है कस्टमबर के हाथ में भी होती है तो भी हम बोलते हैं कि इसका कलर उड़ गया होगा और दोस्तों कस्टम्बर तो बोलता है यह नया है फिर भी हम ग्यारांटी से आभी हमारे 23 साल हो गए इस एक्सपेरिमेंट में 23 साल हो गए हम काम कर रहे हैं तो कपड़ा देखके ही सारी चीजे पता लग जाती है आपके काउंटर पे भी जब लॉंडरी में इस तरह की सारी आजाए तो आप चेक करके लेना है पहली बात चेक करके लेना है कहाल चेक करना है खास कर जो साड़ी अंदर का पल्लू होता है जो खोसा जाता है वहाँ पे पसीना लग जाता है तो यहाँ पे वो साड़ी खास कर जैसे ही पसीना लग जाता है वहाँ पे वो उसका कलर डैमेज हो जाता है दूसरी बात जो लेडिज लोग पल्लू आपने बगल में पकड़ते हैं वहाँ पे देखना है जैसे ही पसीना लग जाता है इस तरह की साड़ियों में वहाँ पे कलर उड़ जाता है तो ये चेक करके लिया आप कस्टमबर को क्या बोलना है देख लिजिए ये जो साड़ी है तो आपने यूज किया है वाश भी नहीं किया तो इसका कलर उड़ गया है हमें तो इसको वाश करना है तो हो सकता है इसका कलर उड़ जाए हमारी गयारांटी नहीं है क्यूंकि ये कोई भी साड़ी हो तो उसकी तो हम ग्यारांटी दे देते हैं कि कलर भी नहीं जाएगा कोई प्रोब्लिम नहीं आएगा आपकी साड़ी बहुत आची तरह से день अम बना के दे देंगे मगर जब इस तरह का कपड़े में ही कणर में ही फॉल्ट है तो हम क्या कर सकते हैं तो कस्टम्बर बोलेगा ठीक है अभी बगल के पसीने से कलर उड़ गया है और जो अंदर का पल्लू खोसा जाता है वहाँ पे भी कलर उड़ गया है क्या बाकी तरब आभी कलर नहीं उड़ेगा तो हम कहते हैं कि पसीने से कलर उड़ गया है हमें तो पूरी वाश करना है हो सकता है कितना कलर उड़े क्या उड़े हम बता नहीं सकते हैं हमारे पास पूरे संसाधन होते हैं कि सौप्ट वाशिंग के कलर फिक्सिंग के सारे हम केमिकल यूज करके आपके साड़ी को बहुत आ सकता है क्या नहीं बता नहीं सकते कस्टमबर को पावती पे लिखे देना है आपको कि इस तरह की साड़ी डैमेज है और फुल डैमेज है ऐसा लिखे देना है और बता भी देना है और उनकी साइन भी लेना है नहीं तो क्या है देने के लिए एक आ गया लिजाने के लिए दु हम इसी प्रोब्लेम से बच सके सच में तो यह हमारा प्रोब्लेम नहीं है मगर हम अगर ध्यान नहीं देते हैं थोड़ा भी हम ध्यान नहीं देते यह हमारी गलती है बाकी हमारी गलती कुछ नहीं है तो दोस्तों इसी तरह से गलती मत करना जो कि आपकी गलती ना होते हुए भी आपके गले में ये लटक जाएगा क्योंकि आपने गलती ये की है कि सावधानी से इस तरह की साड़िया चेक करके नहीं ली है तो और साइन नहीं लिया है कस्टमबर का उसको लिखे नहीं दिया है तो दोस्तों इसी तरह के जो कपड़े आते हैं कपड़ा देखके ही आम पहिचान जाते हैं कि इस तरह का आगे problem होने वाला है तो इसी तरह से क्या हो जाएगा जबी भी इस तरह का problem आपके लॉंडरी में आ जाएगा जिस तरह से मैंने बताया उस तरह से आपके और कर सकते हैं आपका लॉंडरी नौलेज बढ़ाने के लिए देखते रहिए